इस कहानी का नाम है, स्वास्थ्य ही धन है। एक बार की बात है, एक गाँव में एक धनी व्यक्ति रहता था। उसके पास पैसे की कोई कमी नहीं थी, लेकिन वह बहुत ज़्यादा आलसी था। अपने सारे काम नौकरों से ही कराता था और खुद सारे दिन सोता रहता या अय्याशी करता रहता था। वह धीरे धीरे बिल्कुल निकम्मा हो गया था। उसे ऐसा लगता जैसे मैं सबका स्वामी हूँ, क्योंकि मेरे पास बहुत धन है, मैं तो कुछ भी खरीद सकता हूँ। यही सोचकर वह दिन रात सोता रहता था। लेकिन कहा जाता है कि बुरी सोच का बुरा नतीजा होता है। बस यही उस व्यक्ति के साथ हुआ। कुछ सालों उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे उसका शरीर पहले से शिथिल होता जा रहा है। उसे हाथ पैर हिलाने में काफ़ी तकलीफ होने लगी। यह देखकर वह व्यक्ति बहुत परेशान हुआ। उसके पास बहुत पैसा था। उसने शहर से बड़े बड़े डॉक्टर को बुलाया और खूब पैसा खर्च किया, लेकिन उसका शरीर ठीक नहीं हो पाया। वह बहुत दुखी रहने लगा। एक बार उस गाँव से एक साधु गुजर रहे थे। उन्होंने इस व्यक्ति की बीमारी के बारे में सुना। सो उन्होंने सेठ के नौकर से कहा, वह उसकी बीमारी का इलाज कर सकते हैं। यह सुनकर नौकर सेठ के पास गया और साधु के बारे में सब कुछ बताया। अब सेठ ने तुरंत साधु को अपने यहाँ बुलवाया, लेकिन साधु ने कहा कि वह सेठ के पास नहीं आएँगे। अगर सेठ को ठीक होना है तो वह स्वयं यहाँ चलकर आए। सेठ बहुत परेशान हो गया क्योंकि वो असहाय था और चल फिर नहीं पाता था। लेकिन जब साधु आने को तैयार नहीं हुए तो हिम्मत करके बड़ी मुश्किल से साधु से मिलने पहुँचे, पर साधु वहाँ थे ही नहीं। सेठ दुखी मन से वापस आ गया। अब तो रोजाना का यही नियम हो गया। साधु रोज उसे बुलाते, लेकिन जब सेठ आता तो कोई मिलता ही नहीं था। ऐसे करते करते तीन महीने गुजर गए। अब सेठ को लगने लगा जैसे वह ठीक होता जा रहा है। उसके हाथ पैर धीरे धीरे काम करने लगे हैं। अब सेठ को सारी बात समझ में आ गई कि साधु रोज उससे क्यों नहीं मिलते थे। लगातार तीन महीने चलने से उसका शरीर काफ़ी ठीक हो गया था। तब साधु ने सेठ को बताया कि बेटा, जीवन में कितना भी धन कमा लो, लेकिन स्वस्थ शरीर से बड़ा कोई धन नहीं होता। तो मित्रों, यही बात हमारे दैनिक जीवन पर भी लागू होती है। पैसा कितना भी कमा लो, लेकिन स्वस्थ शरीर से बढ़कर कोई पूंजी नहीं होती। आपकी स्वास्थ्य की देखभाल के लिए स्वस्थ आहार खाना, नियमित व्यायाम करना और पर्याप्त आराम लेना महत्वपूर्ण है। स्वस्थ खाना खाने के लिए आपको प्रोटीन, पूरे अनाज, फल, सब्जियाँ, हरा पत्ता दूध और उससे बने प्रोडक्ट्स जैसे कि दही और पनीर का सेवन करना चाहिए। अपने आहार में फाइबर और पौष्टिक तत्वों की पर्याप्त मात्रा का ध्यान रखना भी महत्वपूर्ण है। समय समय पर पानी पीना भी बिल्कुल ना भूलें। स्वास्थ्य संरक्षण के लिए डॉक्टर की सलाह भी लें और नियमित चेकअप कराएँ। तो दोस्तों, क्या सीखा आपने इस कहानी से? हमें कमेंट करके बताएँ और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट को चेक करना ना भूलें। Thanks for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में।